हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। यह BPSC PREVIOUS YEAR QUESTION का संग्रह है। उन्नीस सौ बानवे से अब तक जितने भी प्रश्न पूछे गए उन सभी प्रश्नों को DISCUSS करेंगे। वर्ल्ड ज्योग्राफी को हम लोग DISCUSS करें। वर्ल्ड ज्योग्राफी में प्रश्न संख्या 82 तक ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया है। आज का जो सेशन है 83 से स्टार्ट करेंगे। और मैं बता दूं कि इसका पीडीएफ अवेलेबल है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पे इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। तो प्रश्न संख्या 83 जो दिया गया है, 83 नंबर जो क्वेश्चन पूछा गया है कि तेल के कोष सबसे ज्यादा किस देश में है? तेल के कोष सबसे ज्यादा किस देश में पाया जाता है? तो याद रखिएगा वेनेजुएला में। इंडियन मिनरल ईयर बुक 2020 के अनुसार अगर बात करें तो वेनेजुएला में सबसे ज्यादा क्रूड ऑयल भंडार है, यानी 48 बिलियन टन है। वेनेजुएला में विश्व का लगभग 19.62% कच्चे तेल का भंडार है। 84 है, कोयले का सामान्य प्रकार है। कोयले का सामान्य प्रकार क्या है? तो कोयले का जो सामान्य प्रकार है वो है बिटुमिनस। कोयला मुख्यतः कार्बन के यौगिक का मुक्त कार्बन मिश्रण है। कोयला मुख्यतः कार्बन के यौगिक का मुक्त कार्बन मिश्रण है। कार्बनीकरण रासायनिक क्रिया के द्वारा वानस्पतिक पदार्थों का कोयले में परिवर्तन होता है। कार्बन के अंश के आधार पर कोयला चार प्रकार का होता है। ये जो चार प्रकार है ध्यान में रखिएगा, एंथ्रेसाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और पीट। चार प्रकार के कोयले में बिटुमिनस सामान्य किस्म का, मध्यम किस्म का कोयला है। एंथ्रेसाइट अत्यंत उत्तम कोटि, अत्यंत उत्तम कोटि का यानी अच्छे कोटि का जो है आ, ये आ, कोयला है और पीट सबसे निम्न कोटि का कोयला होता है। भारत में कुल प्राप्त कोयले का 90% से भी अधिक जो भाग है वो प्राचीन काल के गोंडवाना शैलों में पाया जाता है। गोंडवाना युगीन कोयला मुख्यतः बिटुमिनस प्रकार का है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। इसके बाद 85 है, ऊर्जा के वाणिज्यिक स्रोतों में बेशुद्धता शामिल होते हैं। ऊर्जा के वाणिज्यिक स्रोतों में जो शामिल होते हैं आपको बताना है, तो इसका सही जवाब क्या होगा बताइए। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, ऊर्जा के वाणिज्यिक स्रोतों में जो शामिल होते हैं शक्ति, कोयला, तेल, गैस, जल विद्युत और यूरेनियम। तो ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। ऊर्जा के वाणिज्यिक स्रोतों में बेशुद्धता जो है शक्ति, कोयला, तेल, गैस, जल विद्युत और यूरेनियम शामिल होता है। 86 है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर धातु के व्यापार का सबसे बड़ा केंद्र है? कौन सा शहर धातु के व्यापार का सबसे बड़ा केंद्र है? इसका सही जवाब क्या होगा? तो इसका सही जवाब है लंदन। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है।
लंदन धातु के व्यापार का सबसे बड़ा केंद्र है, याद रखिएगा। 87 है, साफ रात मेघीय रातों की अपेक्षा अधिक ठंडी क्यों होती है, क्या कारण है? जो साफ रात है मेघ रहित, मतलब मेघ रहित और मेघयुक्त, यानी साफ रात मेघीय रातों की अपेक्षा अधिक ठंडी होती है, कारण है विकिरण, यानी बी ऑप्शन। जो मेघीय रात होते हैं वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा साफ रातों की अपेक्षा अधिक होती है। जब बादल रहेंगे तो जलवाष्प ज्यादा रहेगा। बहिर्गामी पार्थिव विकिरण को जलवाष्प अवशोषित करता है। इसके बाद मेघीय रातें अपेक्षाकृत अधिक गर्म महसूस होती है। इसके अतिरिक्त साफ रातों में वायुमंडल में जलवाष्प की कमी के कारण रात्रि के समय पार्थिव विकिरण आसानी से शून्य में चली जाती है, जिससे साफ रातें ठंडी महसूस होती है और वास्तव में वायुमंडल ग्रीन हाउस प्रभाव की भांति व्यवहार करता है, ग्रीन हाउस इफेक्ट की भांति व्यवहार करता है। 88 है, मानसून का निर्वर्तन इंगित होता है। मानसून का निर्वर्तन इंगित होता है, बताइए, तो साफ आकाश से, बंगाल के खाड़ी में अधिक दाब परिस्थिति से और स्थल पर तापमान के बढ़ने से, यानी इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तरी भाग में जब मानसून लौटने लगता है तो प्रारंभ में स्थल पर तापमान में थोड़ी सी वृद्धि होती है। मानसून के लौटने के साथ साथ उत्तर पश्चिम में विस्तृत निम्न दाब का क्षेत्र बंगाल के खाड़ी की ओर बढ़ने लगता है और इस समय आकाश स्वच्छ हो जाता है, क्लियर हो जाता है। 89 है, निम्नलिखित में से किस युग्म का मिलान सही है? किस युग्म का मिलान सही है? इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, भूमध्य रेखीय क्षेत्र का जो संबंध है, यानी जो मिलान है, युग्म का जो मिलान है वह गरज के साथ वर्षा मध्याह्न में। भूमध्य सागरीय जलवायु प्रदेश की अधिकांश वर्षा शीतकाल में प्राप्त होती है और भूमध्य रेखीय क्षेत्रों में दोपहर के बाद गरज के साथ संवहनीय वर्षा होती है और यह वर्षा लगभग लगभग वर्ष भर होती रहती है। मानसूनी क्षेत्रों की अधिकांश वर्षा ग्रीष्म काल में मानसूनी हवाओं से होती है और मरुस्थलीय क्षेत्रों में वर्षा या तो नहीं के बराबर होती है या अनिश्चित होती है, यानी कोई लिमिट नहीं होता है, कोई समय सीमा नहीं होता है। नब्बे नंबर है, निम्न में से किस क्षेत्र में भूमध्य सागरीय जलवायु प्रचलित नहीं है? निम्न में से किस क्षेत्र में भूमध्य सागरीय जलवायु प्रचलित नहीं है? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी या सी या डी या ए, या जो ऑप्शन सही है आप बताइए, या ई। तो किस क्षेत्र में भूमध्य सागरीय जलवायु प्रचलित नहीं है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा, बताइए कौन सा सही ऑप्शन है? पंपाज, ऑप्शन डी।
तो देखिए, मध्य चिली, केपटाउन, केपटाउन दक्षिण अफ्रीका, एडिलेड यानी ऑस्ट्रेलिया, इन इन मतलब कि इन जगहों में भूमध्य सागरीय जलवायु पाई जाती है, जबकि पंपा क्षेत्र उष्ण जलवायु का क्षेत्र है। सीएसए, सीएसबी और सीडब्ल्यूबी याद रखिएगा, इसके बारे में हम लोगों ने ऑलरेडी कई बार DISCUSS किया है। 91 है, अफ्रीका के मूलभूत जनजाति पिग्मी किस नदी घाटी में पाई जाती है? जो पिग्मी जनजाति है ये अफ्रीका के मूलभूत जनजाति हैं और ये किस नदी के घा-, नदी घाटी के पास पाई जाती हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा जो पिग्मी जनजाति है ये कांगो, कांगो नदी घाटी के आसपास जो है ये पाई जाती हैं। तो बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। पिग्मी जनजाति या पिग्मी ट्राइब जो है विषुवत रेखीय अफ्रीका के कांगो बेसिन के वर्षा वनों में रहने वाली ये जनजाति हैं और यह शिकारी जनजाति हैं, शिकार करती हैं। पिग्मी जनजाति का निवास पेड़ों पर बनाई गई झोपड़ियों में होता है जिन्हें मोंगुलस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मोंगुलस। पिग्मी, जो पिग्मी निवासी हैं, पिग्मी जो निवासी हैं वो कहाँ के हैं आपको बताना है। तो कुछ ही सेकंड पहले हम लोगों ने इसके बारे में DISCUSS किया है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा पिग्मी जो निवासी हैं वो अफ्रीका के हैं। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। 93 एस्कीमो निवासी हैं। एस्कीमो जो निवासी हैं वो कहाँ के हैं? तो एस्कीमो कनाडा के निवासी हैं। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। इसके बारे में अगर बात करें तो दो तीन लाइन है, इसको ध्यान में रखिएगा। जो एस्कीमो है ये उत्तरी ध्रुवीय क्षेत्रों के चारों ओर निवास करने वाली जनजाति है जो अलास्का, कनाडा, ग्रीनलैंड और उत्तरी रूस में निवास करती है। एस्पेरांटो है, एस्पेरांटो क्या है? तो याद रखिएगा जो एस्परा, जो एस्पेरांटो है ये एक मतलब कि विश्व भाषा के रूप में कार्य करने के लिए बनाई गई एक कृत्रिम भाषा है, आर्टिफिशियल लैंग्वेज है। अंतर्राष्ट्रीय संपर्क के लिए सहायक भाषा के रूप में एस्पेरांटो भाषा का विकास एल एल जेमेनहॉफ ने किया। किसने? एल एल जेमेनहॉफ ने। 95 है, वह देश जो विश्व में रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक है, है। वह देश जो विश्व में रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक है वह है क्या? तो चीन। चीन जो है विश्व में रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक है। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। एफ ए ओ के वर्ष 2020 के आंकड़े के अनुसार विश्व में सबसे ज्यादा रेशम का उत्पादन चीन करता है, जबकि दूसरे स्थान पर भारत करता है। 96 है, तो पूछा गया कि सहतूत या सहतूस जो है जो विश्व का सबसे सुंदर, गर्म और हल्का ऊन माना जाता है, सहतूस या सहतूत, वह कहां पैदा होता है? सहतूत की जो उत्पादन होता है कहां पर होता है? तो ये एक सुंदर, गर्म और हल्का ऊन माना जाता है। सहतूत से बना जो ऊन है ये बहुत ही, अ, मतलब कि लोकप्रिय है और इसका जो उत्पादन होता है वो चीन में सबसे ज्यादा होता है। तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। सहतूत एक विशेष प्रकार का गर्म ऊनी शॉल होता है, ठीक है, क्या होता है? शॉल, जो तिब्बती एंटीलोप या चीरू के बालों से तैयार किया जाता है। चीरू का निवास मूलतः चीनी स्वायत्त क्षेत्र तिब्बत में मिलता है।
97 है, निम्नलिखित में से वह कौन सा देश है जो विश्व का सबसे अधिक केसर उत्पादन करने वाला देश है? वह देश जो सबसे अधिक केसर का उत्पादन करता है वह देश है, विश्व में पूछा जा रहा है, न कि भारत में। भारत में भी याद रखिएगा, भारत, आप कमेंट करके बताइए कि भारत का वह कौन सा राज्य है जो मतलब कि केसर का उत्पादन सबसे ज्यादा करता है भारत के राज्य में। और यहाँ पे विश्व के बारे में पूछा गया तो विश्व का वह कौन सा देश है जो सबसे अधिक केसर का उत्पादन करता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, ईरान। डी इसका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। देखिए अगर बात करें तो एफ ए ओ के आंकड़े के अनुसार विश्व में ईरान सर्व मतलब कि सर्वाधिक केसर का या सबसे ज्यादा केसर का उत्पादन करता है। भारत में केसर का सबसे ज्यादा उत्पादन जम्मू कश्मीर में होता है। यहाँ के किश्तवाड़ यानी जम्मू और पा मतलब कि पामपुर यानी कश्मीर प्रमुख केसर उत्पादक क्षेत्र है। केसर को लाल सोना यानी रेड गोल्ड के नाम से भी जाना जाता है। 98 है, पत्थर के कोयले के भंडार में कौन सा देश संसार में अग्रणी है? पत्थर के कोयले के भंडार में कौन सा देश संसार में अग्रणी है? इसका सही जवाब क्या होगा बताइए? इसका सही जवाब हो जाएगा 98 का बी ऑप्शन, चीन। देखिए याद रखिएगा, प्रश्न काल के दौरान ये जो प्रश्न पूछा गया था, प्रश्न काल के दौरान उन्नीस सौ पंचानवे की ये प्रश्न है, पूछा गया है कि जो पत्थर के जो कोयले हैं, इस कोयले के भंडारण में कौन सा देश मतलब कि अग्रणी है संसार में, वर्ल्ड में, तो चीन था। तो पत्थर के कोयले के भंडार में चीन प्रथम, संयुक्त राज्य अमेरिका द्वितीय और भारत तृतीय स्थान पे थे। 2020 के अंत तक पत्थर के कोयला यानी एंथ्रेसाइट और बिटुमिनस के प्रमाणित भंडार में अब जो है इसका डेटा चेंज हो चुका है। संयुक्त राज्य अमेरिका का प्रथम स्थान है, इसके बाद चीन और भारत का है। तो ये जो 2020 का जो डेटा है इसको ध्यान में रखिएगा। 99 है, संयुक्त राज्य अमेरिका को छोड़कर विश्व के निम्न देशों में से कौन सा देश कच्चे तेल का सबसे ज्यादा उत्पादन करता है? संयुक्त राज्य अमेरिका को छोड़कर विश्व के निम्न देशों में से कौन सा देश कच्चे तेल का सबसे ज्यादा उत्पादन करता है? तो आपको ध्यान में रखना है, इंपॉर्टेंट है। यह सही जवाब इसका है Saudi Arab. Saudi Arab is right option, यानी C option is correct option. और इंडियन मिनरल्स ईयर बुक 2020 के अनुसार 2019 में कच्चे तेल यानी क्रूड ऑयल के उत्पादन में संयुक्त राज्य अमेरिका जो था सात सौ इक्यासी मिलियन टन के बाद रूस का स्थान आया पांच सौ इकसठ मिलियन टन, यानी सबसे ज्यादा तेल उत्पादक देश कौन रहा? संयुक्त राज्य अमेरिकन, संयुक्त राज्य अमेरिका। इसके बाद आपका रूस सबसे ज्यादा तेल उत्पादक देश रहा। हंड्रेड नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व का सबसे अधिक यूरेनियम का उत्पादन करने वाला देश है? विश्व का वह कौन सा देश है जो सबसे ज्यादा यूरेनियम का उत्पादन करता है?
इसका सही जवाब है कजाखस्तान। कजाकिस्तान विश्व का सबसे अधिक यूरेनियम का उत्पादन करने वाला देश है। विश्व में अगर बात करें तो सबसे ज्यादा यूरेनियम का उत्पादन करने वाला जो देश है वह है कजाकिस्तान। दूसरे तीसरे स्थान पर भी जो देश है इसका भी नाम याद रखिएगा। पहले स्थान पर कजाकिस्तान है, दूसरे स्थान पे ऑस्ट्रेलिया है, तीसरे स्थान पे नामीबिया है। 101 है, टीन कहाँ मिलता है? टीन मिलता है किस निक्षेप में, किस सेल में, ठीक है, तो या सेल निक्षेप दोनों में, तो इसका सही जवाब है टीन जो मिलता है प्लेसर निक्षेपों में। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है और ये प्रश्न कई बार पूछा गया है, इसको ध्यान में रखिएगा। प्लेसर निक्षेप विश्व में प्राप्त होने वाली टीन की 80% जो मात्रा है, 80% जो मात्रा है वो प्लेसर निक्षेपों के, जो प्लेसर निक्षेप है इनसे प्राप्त होती है। ये निक्षेप रिवर बेड्स में पाए जाते हैं। अधिकांश प्लेसर निक्षेप दक्षिण पूर्व एशिया में फैले हुए हैं। 2020 के इंडियन मिनरल्स ईयर बुक के अनुसार शीर्ष टीन उत्पादक देश चीन, इंडोनेशिया, म्यांमार और पेरू हैं। 102 है, मृदा संरक्षण वह प्रक्रम है जिसमें, मृदा संरक्षण वह प्रक्रम है जिसमें क्या होता है, मृदा को नुकसान से सुरक्षित किया जाता है। मृदा संरक्षण यानी मिट्टी का बचाव, डी ऑप्शन। देखिए बृहद अर्थों में जो सॉइल कंजर्वेशन है यानी मृदा जो संरक्षण है, इसका अर्थ होता है केवल अपरदन को नियंत्रित करना नहीं, केवल मृदा को अपरदन होने से बचाना इसका मतलब ये नहीं है। सॉइल कंजर्वेशन का मतलब होता है, इसका जो उद्देश्य होता है कि भूमि की उच्च स्तरीय उर्वरता को बनाए रखा जाए, भूमि के जो सॉइल जो होता है इसके जो मतलब कि बहाव होता है, जो अपरदन होता है, इसको भी रोकना होता है, भूमि के उर्वरता को बनाए रखना है, भूमि के उपयोग में सुधार करके मृदा का संरक्षण किया जाता है। प्रश्न संख्या 103 है, टेरा रोसा का प्राकृ-, प्रारूपिक विकास उस भूभाग में होता है जिसमें क्या-क्या होता है। टेरा रोसा, टेरा रोसा का प्रारूपिक विकास उस भूभाग में होता है जिसमें चूना पत्थर होता है, लाइमस्टोन होता है। याद रखिएगा, टेरा रोसा लाल मृदा के लिए प्रयुक्त इटालियन शब्द है और इसका विकास चूना पत्थर के अविलय अवशेषों से होता है। 104 है, पृथ्वी पर घने वन अधिकतर मिलते हैं। पृथ्वी पर जो घने वन मिलते हैं वो सबसे ज्यादा कहां पर मिलते हैं? तो याद रखिएगा विषुवत रेखा के पास। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। इसके बारे में अगर बात करें तो विषुवत रेखीय जलवायु प्रदेश में वर्ष भर उच्च तापमान पाए जाने से वर्ष भर होने वाली वर्षा के कारण सदाबहार वर्षा वनों का व्यापक विस्तार पाया जाता है। देखिए इसमें अमेजन जो बेसिन है जो कि दक्षिण अफ्रीका में, सॉरी दक्षिण अमेरिका में है और कांगो बेसिन यह अफ्रीका में है। दक्षिण पूर्व एशियाई द्वीप समूहों के वर्षावन प्रमुख है। इसके बाद अगर बात करें तो प्रश्न संख्या 105 में पूछा गया कि विश्व का वह कौन सा देश है जो मुलायम लकड़ी यानी सॉफ्ट लकड़ी और लकड़ी की लुगदी का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक है।
उत्पादक भी है और निर्यातक भी है, वह देश कौन सा है जो मुलायम लकड़ी, लकड़ी के लुगदी का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक है? तो वह है कनाडा, डी ऑप्शन। देखिए इसके बारे में अगर बात करें तो प्रश्न काल के दौरान जब ये प्रश्न पूछा गया था उसके डेटा के अनुसार, उस समय की जो डेटा थी उसके अनुसार मुलायम लकड़ी और लकड़ी के लुगदी के उत्पादन में या निर्यात में कनाडा अग्रणी स्थान पे था, पहले स्थान पे था। लेकिन year book of the year book of forest products 2019 के अनुसार, यानी वर्ष 2019 में जो डेटा आया इसमें कई हजार मीट्रिक टन उत्पादन के साथ संयुक्त राज्य अमेरिका विश्व का शीर्षस्थ लुगदी उत्पादक देश है, तो याद रखिए। इसके बाद 106 नंबर जो प्रश्न है सूची वन सूची टू के साथ आपको मिलान करना है। इस मिलान में आ, सूची वन में रेल मार्ग और सूची टू में जुड़ने वाले जो स्थान है उसको दिया गया है। तो जैसे अगर बात किया जाए तो जैसे देखिए यूरोपियन जो ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेल मार्ग है ये किस स्थान को किससे जोड़ता है आपको बताना है। इसका सही जवाब हो जाएगा ये पेरिस से वार्सा को जोड़ता है, यानी यूरोपीय जो ट्रांस कॉन्टिनेंटल जो रेल मार्ग है ये पेरिस से वार्सा को जोड़ता है। ट्रांस इंडियन रेल मार्ग, ट्रांस इंडियन रेल मार्ग ये किसको किससे जोड़ता है? तो ब्यूनस आयर्स से वालपरेजो को। ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग जो है ये किसको किससे जोड़ता है? तो ये जोड़ता है लेनिनग्राद से व्लादिवोस्टोक को। और ओरिएंट एक्सप्रेस जोड़ने वाला जो स्थान है पेरिस से इस्तांबुल, यानी इसका जो सही ऑप्शन होगा जो बी में दिया गया करेक्ट ऑप्शन है। देखिए यूरोपियन ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेल मार्ग पेरिस से वार्सा को जोड़ता है। ट्रांस इंडियन रेल मार्ग ब्यूनस आयर्स यानी अर्जेंटीना से वालपरेजो यानी चिली को। ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग सेंट पीटर्सबर्ग यानी लेनिनग्राद और रूस मॉस्को से व्लादिवोस्टोक। ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग विश्व का सबसे बड़ा रेल मार्ग है, लगभग तिरानवे सौ किलोमीटर इसकी लंबाई है। और ओरिएंट एक्सप्रेस पेरिस से इस्तांबुल, जो पेरिस है कह सकते हैं पेरिस को इस्तांबुल से जोड़ता है। 107 नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा एक पतन नगर नहीं है? चार ऑप्शन है, ऑप्शन को देखिए, एनालिसिस कीजिए और बताइए कि वह कौन सा जो पतन है कि नगर नहीं है। वह है आपका कैनबरा। कैनबरा पतन नगर नहीं है। कैनबरा जो ऑस्ट्रेलिया की वर्तमान राजधानी है, इसको छोड़कर सभी नगर बंदरगाह है। टोक्यो जापान की राजधानी व होन्शु द्वीप पर स्थित प्रमुख बंदरगाह है, याद रखिएगा। इसके बाद अगर बात करें तो न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका के न्यूयॉर्क प्रांत में स्थित बंदरगाह नगर है जो हडसन नदी के तट पर स्थित है, और लंदन ये टेम्स नदी पर स्थित बंदरगाह है। 108 है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का कहवा पतन के नाम से जाना जाता है?
निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का कहवा पतन के नाम से जाना जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option B Santos. B option बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। सैंटोस ब्राजील के दक्षिण पूर्वी तट पर स्थित समुद्री बंदरगाह है। यहां से सर्वाधिक काफ, काफी का जो है निर्यात किए जाने के कारण इसे विश्व का कहवा पतन कॉफी पोर्ट भी कहा जाता है। 109 है, पर्यावरण किससे बनता है? पर्यावरण किससे बनता है आप बताइए। तो देखिए जो पर्यावरण बनता है जीवीय घटकों से, भू आकृतिक घटकों से और अजैव घटकों से, यानी उपयुक्त सभी से। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। पर्यावरण एक अविभाज्य समष्टि है तथा जैविक और अजैविक तत्वों वाले पारस्परिक क्रियाशील तंत्रों से इसकी रचना होती है। पर्यावरण के तीन घटक हैं, भौतिक या अजैविक संगठन, स्थल, वायु, जल इसके अंतर्गत आते हैं। जैविक संगठक इसके अंतर्गत पादप, मनुष्य, जंतु, सूक्ष्म जीव और ऊर्जा संगठक सौरिक ऊर्जा एवं भूतापीय ऊर्जा। 110 है, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र संघ का कन्वेंशन ढांचा किससे संबंधित है? जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र संघ का कन्वेंशन ढांचा किससे संबंधित है? इसका सही जवाब क्या होगा आप बताइए। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में कमी। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र संघ का कन्वेंशन जो ढांचा है, कन्वेंशन ढांचा ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में कमी लाने से संबंधित है। याद रखिएगा CO2 green house गैसों के अंतर्गत ही आती है। इसी के साथ आज का जो सेशन है समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में भारत का भूगोल, इंडियन ज्योग्राफी को हम लोग DISCUSS करेंगे और इंडियन ज्योग्राफी से रिलेटेड जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं अब तक उन सभी प्रश्नों को भी DISCUSS करेंगे, एनालिसिस करेंगे और जो भी इसके इर्द गिर्द प्रश्न जो, जो कि प्रश्न होने की जो संभावना बनेगी उसको भी हम लोग ध्यान में रखेंगे। आप अपना प्रतिक्रिया देते रहिए, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। और जिन लोगों जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group channel या जो आपका फेसबुक पेज या इंस्टाग्राम है, जो जिन लोगों ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है इसको ज्वाइन कीजिए। यहाँ पे इंपॉर्टेंट अपडेट्स जो अपडेट होते हैं अपडेट दिए जाते हैं, क्विज कराए जाते हैं, करंट अफेयर की क्विज होती है और जो इंपॉर्टेंट फैक्ट होता है वो भी शेयर किया जाता है। तो आप लोग ज्वाइन कीजिए और कोई भी डाउट हो किसी भी प्रश्न में, किसी भी टॉपिक में आप कमेंट कर सकते हैं या इंस्टाग्राम या जो आपका फेसबुक पेज है वहां पे भी कन्वर्सेशन कर सकते हैं। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।